अरे काट दिया रे दैया।
क्या हुआ? कौन मरा? वो कॉल गर्ल कंसल्ट करना चाहती है प्लास्टिक सर्जरी के लिए।
सर्जरी कौन सी करानी थी?
मैमोप्लास्टी।
ਉਹ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ?
तो संतरे नु कलिंगड़ बनाना।
तो फाइनली दोस्तों इंडियन बॉक्स ऑफिस पर इस हफ्ते रिलीज होने वाली बॉलीवुड की तीनों ही बड़ी फिल्में यानी कि दोस्तों हॉरर कॉमेडी Stree 2, Khel Khel Mein और Vedaa की एडवांस बुकिंग शुरू हो चुकी है। और दोस्तों इन तीनों ही फिल्मों ने इंडियन बॉक्स ऑफिस पर अपनी एडवांस में अब तक कितने करोड़ रुपए की कमाई कर ली है ये इस वीडियो में हम जानने वाले हैं और बात करने वाले हैं दोस्तों कि इस 15 अगस्त के मौके पर कौन बनने वाला है बॉक्स ऑफिस का विनर। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको इन तीनों ही फिल्मों में किस फिल्म का सबसे ज्यादा इंतजार है। साथ ही साथ जानेंगे दोस्तों यहां पर हम लोग कल्कि के सुपर फास्ट कलेक्शंस के बारे में। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो हम लोग यहां पर बात कर लेते हैं फिल्म Vedaa की एडवांस बुकिंग कलेक्शंस के बारे में, जिसे कि इंडियन बॉक्स ऑफिस पर इस 15 अगस्त के मौके पर रिलीज किया जा रहा है। और दोस्तों इस 15 अगस्त के मौके पर रिलीज होने वाली बॉलीवुड की तरफ से ये एक्शन थ्रिलर फिल्म है। निखिल आडवाणी के डायरेक्शन में बनने वाली दोस्तों Vedaa, जिसमें आपको John abraham के साथ साथ तमन्ना भाटिया, Sharvari Bagh और अभिषेक बनर्जी नजर आने वाले हैं। यह फिल्म दोस्तों लगभग 70 करोड़ रुपए के बजट से बनाई जा रही है। एक एक्शन फिल्म होगी जिसमें आपको जॉन का दमदार एक्शन देखने को मिलेगा। शर्वरी ने भी दोस्तों जॉन के साथ इस फिल्म में एक्शन फिल्माया है। यही वजह है दोस्तों कि यह फिल्म इंडियन बॉक्स ऑफिस पर लगभग 1800 स्क्रीन पर रिलीज की जा रही है और इन 1800 स्क्रीन पर इस फिल्म का क्लेश Stree 2, Khel Khel Mein और कई सारी फिल्मों से होना है। जॉन की वैसे तो दोस्तों 15 अगस्त पर रिलीज होने वाली फिल्मों ने बॉक्स ऑफिस पर काफी अच्छी ओपनिंग्स ली है और कई सारे रिकॉर्ड्स भी तोड़े हैं। लेकिन अगर बात की जाए यहां पर Vedaa की, तो दोस्तों Vedaa जिसे कि इंडियन बॉक्स ऑफिस पर 70 करोड़ रुपए के बजट के साथ बनाया जा रहा है, इस फिल्म के ट्रेलर को ऑडियंस की तरफ से अच्छा रेस्पॉन्स मिल चुका है। ट्रेलर के साथ साथ दोस्तों इस फिल्म के गाने भी ठीक ठाक रहे। यही वजह है दोस्तों कि Vedaa का जो बज है वो ग्राउंड लेवल पर अच्छा बन चुका है और ये फिल्म अपनी रिलीज से पहले ही एडवांस के मामले में 35 लाख रुपए के आंकड़े को अभी तक क्रॉस कर चुकी है। इस फिल्म के रिलीज में दोस्तों सिर्फ दो दिनों का समय और बचा है और यह फिल्म दोस्तों अपने दो दिनों के रिलीज में लगभग 3 से 4 करोड़ रुपए तक की एडवांस ले सकती है। फिलहाल में दोस्तों ये फिल्म 30 लाख रुपए के आंकड़े को पार कर चुकी है। वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर भी दोस्तों इस फिल्म के मेकर्स 2500 स्क्रीन्स एक्सपेक्ट कर रहे हैं। बता दे चले दोस्तों आपको कि John abraham की इस फिल्म को इंडियन बॉक्स ऑफिस पर अगर 1800 स्क्रीन्स पर रिलीज किया जाता है तो दोस्तों ये फिल्म अपने पहले दिन इंडियन बॉक्स ऑफिस पर 7 से 8 करोड़ या फिर 10 करोड़ रुपए तक की भी ओपनिंग ले सकती है, क्योंकि दोस्तों Independence Day के मौके पर किसी भी फिल्म को इतनी कम ओपनिंग नहीं मिलती है जितनी की सभी एक्सपेक्ट कर रहे हैं। जॉन की फैन फॉलोइंग काफी अच्छी है, यही वजह है दोस्तों कि ये फिल्म 8 से 10 करोड़ रुपए के आंकड़े को भी टच कर सकती है। बात की जाए दोस्तों यहाँ पर फिल्म Khel Khel Mein के बारे में, तो दोस्तों बताते चले आपको कि सुपरस्टार Akshay kumar की much awaited comedy entertainer film है Khel Khel Mein, जिसके लीड में आपको Akshay kumar के साथ साथ फरदीन खान, एमी विर्क और कई सारे बेहतरीन एक्टर्स नजर आने वाले हैं। तो वहीं दोस्तों इस फिल्म का डायरेक्शन किया है मुदस्सर अजीज ने। मुदस्सर अजीज दोस्तों इससे पहले पति पत्नी और वो जैसी बेहतरीन फिल्म बना चुके हैं, जिसे कि ऑडियंस की तरफ से खूब पसंद किया गया था। अब एक बार फिर दोस्तों वो एक कॉमेडी एंटरटेनर फिल्म लेकर आ रहे हैं, वो भी कॉमेडी किंग Akshay kumar के साथ। दोस्तों बताते चले आपको कि इस फिल्म को लगभग 120 करोड़ रुपए के भारी भरकम बजट के साथ बनाया गया है, जिसे कि टी सीरीज प्रोड्यूस कर रहा है। फिल्म का ट्रेलर दोस्तों ऑडियंस को पसंद आ चुका है, गाने भी ऑलरेडी सुपर डुपर हिट हो चुके हैं। यही वजह है दोस्तों कि Akshay kumar की ये फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर इस 15 अगस्त को एक धमाकेदार ओपनिंग लेने को तैयार है। अगर बात की जाए दोस्तों यहाँ पर इस फिल्म की एडवांस बुकिंग और इस फिल्म की स्क्रीन के बारे में, तो दोस्तों बताते चले आपको कि Akshay kumar की इस फिल्म को 15 अगस्त के मौके पर लगभग 2200 से 2500 स्क्रीन पर रिलीज किया जा रहा है। इन 2500 स्क्रीन पर दोस्तों इस फिल्म की जो एडवांस बुकिंग है वो फिलहाल में तो फुल फ्लेज ओपन नहीं हुई है, लेकिन दोस्तों इस फिल्म की एडवांस ने भी 30 लाख रुपए के आंकड़े को all India gross box office पर क्रॉस कर दिया है, जबकि दोस्तों ऑल ओवर वर्ल्ड से इस फिल्म की जो एडवांस बुकिंग है वो 70 लाख रुपए के आंकड़े को पार कर चुकी है। यह फिल्म दोस्तों दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर लगभग 3200 से ज्यादा स्क्रीन पर रिलीज होने वाली है। Akshay kumar की दोस्तों कॉमेडी फिल्मों को ऑडियंस पसंद करती है और इस बार दोस्तों जो ये कॉमेडी फिल्म है उसका टॉपिक इतना गजब का है कि ये फिल्म दोस्तों ऑडियंस को एक्साइटेड कर रही है सिनेमाघरों तक लाने के लिए। ये फिल्म दोस्तों इंडियन बॉक्स ऑफिस पर अपने पहले दिन डबल डिजिट से बड़ी ओपनिंग लेती हुई नजर आ रही है और अपने पहले दिन लगभग 12 से 13 या फिर 15 करोड़ रुपए तक के आंकड़े को टच कर सकती है। अगर ऑडियंस की तरफ से दोस्तों इस फिल्म को अच्छे रिव्यूज मिले तो ये फिल्म दोस्तों बॉक्स ऑफिस पर Akshay kumar के लिए एक और सुपरहिट फिल्म साबित हो जाएगी। लेकिन दोस्तों इस फिल्म के सामने तूफान की तरह खड़ी है दोस्तों श्रद्धा कपूर और राजकुमार राव की हॉरर कॉमेडी फिल्म Stree 2, जो कि इंडियन बॉक्स ऑफिस पर इस 15 अगस्त को रिलीज होने वाली one of the biggest opener साबित होने वाली है और साथ ही साथ इंडियन बॉक्स ऑफिस पर सभी को सरप्राइज कर देने वाली है।
तूफान
जी हां दोस्तों, अमर कौशिक के डायरेक्शन में बनने वाली हॉरर कॉमेडी फिल्म है Stree 2, जो कि इंडियन बॉक्स ऑफिस पर इस 15 अगस्त के मौके पर लगभग 3000 से ज्यादा स्क्रीन्स लेती हुई नजर आ रही है और दोस्तों इस फिल्म को बॉक्स ऑफिस पर भी काफी अच्छे एडवांस मिलती हुई नजर आ रही है। श्रद्धा कपूर, राजकुमार राव, अभिषेक बनर्जी, अपार शक्ति खुराना, वरुण धवन और कई सारी बेहतरीन स्टार कास्ट सजी हुई दोस्तों इस फिल्म को इंडियन बॉक्स ऑफिस पर ग्रैंड ओपनिंग मिलती हुई नजर आ रही है, जिसने कि अपनी एडवांस बुकिंग में ही 38 घंटे पहले टाइगर 3, एनिमल और कई सारी बॉलीवुड फिल्मों की एडवांस बुकिंग के कलेक्शंस को पीट किया।
एन।
जी हां दोस्तों, आप सभी को बताते चले कि इस फिल्म की एडवांस बुकिंग कल शाम को 6 बजे तक ही एक लाख के आंकड़ों को पार कर चुकी थी, जो कि one of the biggest advance है, क्योंकि दोस्तों किसी भी फीमेल सेंट्रिक फिल्म और हॉरर कॉमेडी फिल्म को इंडियन बॉक्स ऑफिस पर इतनी गजब की एडवांस बुकिंग आज तक नहीं मिली जितनी अच्छी एडवांस यहां पर Stree 2 को मिलती हुई नजर आ रही है। Stree 2 के ट्रेलर को भी ऑडियंस पसंद किया है। इस फिल्म के गाने सुपर डुपर ब्लॉकबस्टर हो चुके हैं। साथ ही साथ दोस्तों फिल्म में श्रद्धा कपूर के जो लुक्स है वो सभी को उनका फैन बना रहे हैं। यही वजह है दोस्तों कि Stree 2 Indian box office पर अपनी रिलीज से पहले ही रिकॉर्ड्स के झंडे गाड़ रही है और दोस्तों हो सकता है कि ये फिल्म अपनी रिलीज से पहले टाइगर 3, ब्रह्मास्त्र और एनिमल जैसी बड़ी फिल्मों की एडवांस बुकिंग को भी पीछे कर दे। फिलहाल में दोस्तों इस फिल्म की जो एडवांस बुकिंग है वो एक लाख चालीस हजार से ज्यादा टिकट आइनॉक्स, पीवीआर और सिनोपोलिस में बेच चुकी है, जो कि वन ऑफ the biggest है। अब भी दोस्तों इस फिल्म की रिलीज में तीन दिन बचे हुए हैं और दोस्तों ये फिल्म पेड प्रीव्यू में भी कई सारे रिकॉर्ड्स बनाती हुई नजर आ रही है।
पूरे
अगर बात की जाए दोस्तों यहाँ पर इस फिल्म के बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस की, तो दोस्तों बता दे चले आपको कि 3000 स्क्रीन पर रिलीज होने वाली इस फिल्म की advance booking all over India से साढ़े चार करोड़ रुपए के आंकड़े को अभी तक टोटल पार कर चुकी है। यह फिल्म दोस्तों पेड प्रीव्यूज के लिए ही एक करोड़ रुपए से ज्यादा की एडवांस ले चुकी है। इंडियन बॉक्स ऑफिस पर दोस्तों आज तक पेड प्रीव्यू में सबसे ज्यादा कमाई करने का रिकॉर्ड शाहरुख खान और दीपिका पादुकोण की फिल्म चेन्नई एक्सप्रेस के पास है, जिसने की लगभग साढ़े छह करोड़ रुपए की पेड प्रीव्यू की ओपनिंग ली थी। लेकिन दोस्तों Stree 2 को जिस तरह से पेड प्रीव्यू में रेस्पॉन्स मिलता हुआ नजर आ रहा है, ये फिल्म दोस्तों लगभग छह से सात करोड़ रुपए की ओपनिंग अपने पेड प्रीव्यू में ही लेती हुई नजर आ रही है, जिससे कि ये फिल्म चेन्नई एक्सप्रेस के कई सालों पुराने रिकॉर्ड्स को भी बीट कर सकती है।
तो
बता दें चले दोस्तों आपको कि इस फिल्म की रिलीज से पहले तक इस फिल्म की एडवांस लगभग सात लाख से ज्यादा टिकट ऑलरेडी सेल कर चुकी होगी और ये फिल्म ब्रह्मास्त्र और टाइगर 3 के एडवांस बुकिंग के रिकॉर्ड्स को ब्रेक करते हुए one of the biggest advance लेने वाली फिल्म बन चुकी होगी। साथ ही साथ दोस्तों इस फिल्म की ओपनिंग की बात की जाए तो दोस्तों ये फिल्म इंडियन बॉक्स ऑफिस पर सभी को सरप्राइज करने वाली है। दो दो तीन तीन बड़ी फिल्मों से क्लेश होने के बावजूद भी दोस्तों श्रद्धा कपूर की इस फिल्म को 35 करोड़ रुपए तक की भी ओपनिंग मिल सकती है। यानी कि दोस्तों अगर ये फिल्म 35 करोड़ रुपए की ओपनिंग लेती है तो समझ लेना दोस्तों कि हॉरर यूनिवर्स में आने वाली फिल्मों की जो ओपनिंग्स है वो कितनी बड़ी होने वाली है। आपको क्या लगता है दोस्तों Stree 2, Khel Khel Mein और Vedaa में बॉक्स ऑफिस की बाजी कौन मारेगा? फिलहाल में तो हमें Stree 2 लग रही है। आप हमें अपनी राय कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। बात की जाए दोस्तों यहाँ पर फिल्म कल्कि 2898 एडी के बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस के बारे में, तो दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि पैन इंडिया सुपरस्टार प्रभास की ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर रुकने का नाम नहीं ले रही। अपने छठे हफ्ते भी दोस्तों इस फिल्म के जो कलेक्शन है वो इंडिया ही नहीं बल्कि दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर काफी अच्छा ट्रेंड कर रहे हैं। ऑल ओवर इंडिया से दोस्तों ये फिल्म हिंदी में दो सौ बयानवे करोड़ रुपए की कमाई अपने शुरुआती 44 दिनों तक कर चुकी थी। 45वें दिन दोस्तों इस फिल्म के जो कलेक्शंस थे वो भी काफी अच्छा ट्रेंड करने में कामयाब रहे थे और इस फिल्म ने एक करोड़ रुपए अपने 45वें दिन कमाए थे। वहीं दोस्तों अपने 46वें दिन इस फिल्म के कलेक्शंस एक करोड़ तीस लाख रुपए के रहे। हिंदी में दोस्तों ये फिल्म दो करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई ऑलरेडी कर चुकी थी। आज दोस्तों इस फिल्म का बॉक्स ऑफिस पर सैंतालीसवां दिन है। हिंदी में दोस्तों ये फिल्म आज भी 30 लाख रुपए से ज्यादा की कमाई कर रही है। वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर दोस्तों ये फिल्म 1145 करोड़ रुपए के आंकड़ों को टच कर चुकी है। इस फिल्म को दोस्तों बॉक्स ऑफिस पर अब 1150 करोड़ रुपए की कमाई दुनिया भर से और 300 करोड़ रुपए के क्लब में इंडियन बॉक्स ऑफिस पर हिंदी में शामिल होने से कोई नहीं रोक सकता। आपको क्या लगता है दोस्तों, कल्कि क्या हिंदी में 300 करोड़ के क्लब में शामिल हो पाएगी या नहीं? हमें अपनी राय कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।